इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
ब्रोंकोडायलेटर्स जैसे Salbair Neb 1.25 mg Transpules आपके फेफड़ों में वायुमार्ग को खुला रहने में मदद करते हैं। वे इन वायुमार्ग की मांसपेशियों को आराम देकर काम करते हैं। इससे हवा को अंदर और बाहर जाने में आसानी होती है। यह आपकी छाती में जकड़न, सांस की तकलीफ, घरघराहट और खांसी जैसे लक्षणों से राहत देगा और आपको अपनी दैनिक गतिविधियों को अधिक आसानी से करने में मदद करेगा। यह दवा सुरक्षित और प्रभावी है। यह आमतौर पर कुछ ही मिनटों में काम करना शुरू कर देता है और प्रभाव कई घंटों तक रह सकता है। जब तक आपको अपने डॉक्टर से सलाह न दी जाए तब तक इसका इस्तेमाल बंद न करें। इसे ठीक से काम करने के लिए आपको अपने इन्हेलर का सही तरीके से उपयोग करने की आवश्यकता है। यदि आप निश्चित नहीं हैं तो अपने डॉक्टर या नर्स से पूछें। अपने चिकित्सक द्वारा सलाह के अनुसार इस दवा का प्रयोग खुराक और अवधि में करें। उपयोग करने से पहले निर्देशों के लिए लेबल की जांच करें। रेस्प्यूल ट्रांसप्यूल के ऊपर से ट्विस्ट करें और नेब्युलाइज़र में सारा तरल निचोड़ दें। इसे खोलने के तुरंत बाद इस्तेमाल करना चाहिए। Salbair Neb 1.25 mg Transpules bronchodilator होता है। यह वायुमार्ग में मांसपेशियों को आराम देकर काम करता है और वायुमार्ग को चौड़ा करता है। इससे सांस लेने में आसानी होती है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को टर्न ऑन ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें। धन्यवाद।